हेलो फ्रेंड्स मैं रजनी तिवारे इनिट हुरेजनी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सोया बड़ी की बहुती टेस्टी चटपटी सेबजी बनाना बताऊंगी जो कि एक बारी सेबजी को जो खा लेगा तो बार-बार डिमांड करके यही सेबजी बनवाएगा बेजितेरियन्स के लिए सोया बड़ी बहुती अच्छा बिटामिन का शुरूत होता है साथ में हम सोया बड़ी को इंस्टेंट बीना भीगोए सबजी बनाने का तरीका भी बताऊंगी तो चलते हैं केचिन में अच्छा सुनिए सब्सक्राइब करते वक्तना घंटी बजा देजे ताकि हमारे बेंगन आप तक पहु सके सोया बड़ी की सब्जी बनाने के लिए मैं सोया बड़ी ली हूँ आपको जितनी सब्जी बनानी हो आप उसके एक और्डिंग सोया बड़ी ले सकते हैं सब्जी बनाने के लिए हम मसाला बना लेते हैं जिसके लिए हम दो प्याज को इस तरह से मोटे-मोटे टुकडे में काट कर ले लिए हैं. अब हम एक मिक्सा जार लेंगे और इसमें कटे हुए प्याज डालंगे। चार हारे मिर्च लिए हैं, इसे भी तोड़कर डालेंगे। एक चत्रा के टुकड़े को इस तरह छोटे टुकड़े में काट लिये हैं एक अटलासन को हमने छीड कर ले लिया है एक चमच काली मिर्च लेंगे और जीरा लेंगे अब हम क्या करेंगे कि इसमें बीना पानी डाले इसे पीश लेंगे प्याज में मौशर होता है उसी से यह अच्छे से पीश जाएगा तो यह हमारा मसाला पीस के रेडी है इसे बहुत ज़्यादा फाइन ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं पीसना है नर्मल ही पीस के रेडी करेंगे इसे एक बाल में ट्रांसफर कर लेंगे सेम जार में दो टमाटर को डालेंगे और इसे भी महीन पीस लेंगे तमाटर का पेश्ट बनके रेडी है, इसे एक बाल में टांसर कर लेंगे हमने 6 से 7 बाल किये होए आलू लिये हैं, इसे छोटे टुकड़े में तोड लेंगे आप चाहे तो चाको की मदद से 2 से 3 टुकड़ों में काट कर भी ले सकते हैं तो अब हम चलते हैं सेबजी बनाने के प्रोसेस में गेस पर कड़ा ही रखेंगे और इसमें एक चमस कुकिंग वल डालेंगे और इसमें सोया बड़ी को डाल कर सुनारा होने तक भून लेंगे और गेस के फिलिम को मीडियम टूलो रखेंगे इसे लगता रेश्टर करते हुए भूनेंगे इसे भूनने में ज्यादा टाइम नहीं लगता बस कुछ ही मिन्टों में ये भून के रेडी हो जाता है यहाँ पर एक बावल में एक लस पानी लेंगे और इसमें आधा चमस नमक डाल कर मिला लेंगे और इसे साइड में रखेंगे सोया बड़ी भून के लाल हो चुका है तो इसे हम कडाई से पाहर निकालेंगे और डिरेक्ट नमक वाले पानी में डालेंगे इसे डालने के साथ ही ये फूल कर साइज में डबल हो जाता है इस तरह से हम भी न भी गोई भी सोया बड़ी की कोई भी रेजपी असानी से बना के रेडी कर सकते हैं अब देख सकते हैं ये एक से दो सिकेंड में ही ये फूल कर साइज में डबल हो चुका है तो अब हम क्या करेंगे कि इसे निचोड़ कर पानी से अलग कर देंगे नमक वाले पानी में डालने से ये खाने में फीके नहीं लगते सेम उसी कड़ाही में दो चमस सरसो का तेल डालेंगे और इसी घरम कर लेंगे तड़के के लिए एक तिजबता बैड़ी इलाइची, दलचीनी, दो छोटी इलाइची, लॉंग और जीरा लिये हैं तेल में डालकर चटका लेंगे जब यह चटक जाए तो इसमें प्याजवाला पेस्ट डालेंगे और इसी अच्टर करते हुए गोल्डेन होने तक भून लेगे लिट से कवर कर देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे प्याजव अच्छे से भून चुका है तो इस अच्टेज़ पर हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे और इसी अच्टर करेंगे अब हम इसमें कुछ सुखे मसाले डालेंगे जिसमें एक चमर धनिय पाउडर, कस्मेरी लालमिच पाउडर, हल्दी पाउडर और टेश के कॉडिंग नमक लिए हैं अब इस सारे मसालों को डाल कर भून लेंगे इसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कच्टा फ्लिवर खतम न हो जाएं और इसे तेल से प्रेट हो जाएं लिट से कॉवर कर देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे मसाले अब अच्छे से भून चुका है तो अब हम इसमें कस्तोरी मेथी डालेंगे और एक चमच गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सा पानी डाल कर दो मिनट के लिए और भूनेंगे और इसे लिट से कॉवर कर देंगे गेस के फिलेम को मीडियम टू लो रखेंगे जिसे मसाले भी न जले अच्छे से भून जाए दो मिनट बाद आप देख सकते हैं मसाले कितने अच्छे से भून चुका है इसे तेल भी से अपिरट हो चुका है तो इस अश्टेस पर हम इसमें सोया बड़ी डालेंगे अलू को भी हम तोड़कर भून लिये थे जो के रिकॉर्ट नहीं हो पाया इसे भी डालकर मसालो के साथ दो मिनट के लिए भून लेंगे जिसे मसालो का एक अच्छी सी कोटिंग सोया बड़ी और आलू पे लग जाए दो मिनट के लिए इसे लिट से कौबर कर देंगे और बिच-बिच में चलाते रहेंगे सोया बड़ी और आलू मसाले के साथ अच्छे से भून चुका है तो इस एस्टेज पर हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे पानी को गरम करके ही डालें जिसे सबजी का टेस्ट आच्छा रहता है अब हम इसे मिक्स करेंगे और लिट से कौबर करके मिडियम फिलेम पर पाच मिनट के लिए और कोग करेंगे पास मिनिट बाद अल्मुष्ट हमारी सबजी बनकर रेडी है इसकी ठीकनिस बिल्कुल परफेक्ट है तो अब हम गैस के फिलेम को आफ करेंगे और पांस से छे मिनिट शूप कर इसे सर्व कर लेंगे सर्व करने के लिए इसे एक सर्विंग बॉल में निकालेंगे सपाती या दाल चाल के साथ खा सकते हैं ये खाने में काफी स्वादेश लगता है तो आप भी बनाएए खाएए और अपने इस्परियंस इनिर फुरेज़नी के साथ सेयर करिए मिलते हैं एक नए रेस्पी के साथ थैंक यू निचे दियेगे सरकल पर अभी क्लिक करें अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस स्क्रीन पर आपको मेरी और दो मजदा रेस्पी दिख रही होगी आपको जू भी पसंदे उस पर क्लिक करें मैं वहाँ आपका वीड कर रही हूँ